Hello everyone, R S academy BANA YouTube channel में आप सभी को हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग Purpose को समझेंगे कि Purpose वाले वाक्यों को कैसे हिंदी से अंग्रेजी में ट्रांसलेट करते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, Purpose का अर्थ उद्देश्य होता है। यहाँ समझेंगे कि हिंदी के वाक्य अक्सर उद्देश्य वाले होते हैं और ये उद्देश्य दो प्रकार के होते हैं, अर्थात Purpose जो है वह दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है नाउन वाला उद्देश्य और दूसरा होता है वर्ब वाला उद्देश्य। और हिंदी के वाक्यों में उद्देश्य का पहचान के लिए होता है। अब हम लोग समझेंगे कि हिंदी के वाक्यों में उद्देश्य अर्थात Purpose का पहचान के लिए होता है। यदि के लिए के ठीक पहले नाउन आया हो, के लिए के ठीक पहले नाउन आया हो तो उसे नाउन वाला उद्देश्य कहते हैं। इसी प्रकार से के लिए के ठीक पहले वर्ब आया हो तो उसे वर्ब वाला उद्देश्य कहते हैं। अब हम समझेंगे कि नाउन वाला उद्देश्य को अंग्रेजी में कैसे ट्रांसलेट करेंगे और वर्ब वाला उद्देश्य को अंग्रेजी में कैसे ट्रांसलेट करेंगे। तो यहाँ समझेंगे कि नाउन वाला उद्देश्य को प्रीपोजिशन फॉर तथा वर्ब वाला उद्देश्य को प्रीपोजिशन टू लगाकर उद्देश्य को अनुवाद किया जाता है। यानी नाउन वाला उद्देश्य के लिए प्रीपोजिशन फॉर का प्रयोग करेंगे और वर्ब वाला उद्देश्य को ट्रांसलेट करने के लिए प्रीपोजिशन टू का प्रयोग करेंगे। अब हम लोग इसका एग्जाम्पल को देखेंगे। सेंटेंस है, रोहित क्रिकेट खेलने के लिए रो रहा है। तो रो रहा है वर्ब हो गया। कौन रो रहा है? तो रोहित सब्जेक्ट हो गया। अब क्रिकेट खेलने के लिए, देखिए के लिए के पहले क्या आया है? तो खेलना। खेलना क्या है? एक वर्ब है, इसको बोलेंगे वर्ब वाला उद्देश्य। अब इससे ट्रांसलेट करिए, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का है तो रोहित इज वीपिंग। अब वर्ब वाले उद्देश्य को ट्रांसलेट करने के लिए प्रीपोजिशन टू लगाएंगे तो टू प्ले क्रिकेट, यानी Rohit is weeping to play cricket.
अब इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस है कि रूपा मिठाई के लिए रो रही है। तो रो रही है वर्ब, कौन रो रही है? रूपा। तो अब यहाँ पर देखिए मिठाई के लिए, तो के लिए के ठीक पहले क्या आया है? मिठाई, जो नाउन है, इसलिए इसे बोलेंगे नाउन वाला Purpose. अब इसे ट्रांसलेट करिए तो रूपा, तो Rupa is weeping for sweets. तो इस प्रकार से हम नाउन वाला उद्देश्य और वर्ब वाला उद्देश्य को ट्रांसलेट करेंगे। अब हम इसके नेक्स्ट पॉइंट को समझेंगे। मैंने यहाँ लिखा है कि परंतु वर्ब वाला उद्देश्य अप, हमेशा अपने साथ के लिए नहीं लाता है। मैंने इससे पहले क्या कहा था कि उद्देश्य का पहचान हिंदी के वाक्यों में के लिए होता है, लेकिन यहाँ मैंने क्या कहा कि जो वर्ब वाला उद्देश्य है वह अपने साथ हमेशा के लिए नहीं लाता है। जैसे मैंने यहाँ कहा कि मोहन सब्जी बेचने गढ़वा जा रहा है, तो जा रहा है वर्ब हो गया। कौन जा रहा है? तो मोहन सब्जेक्ट हो गया। कहाँ जा रहा है? तो गढ़वा। तो जाने का उद्देश्य क्या है? सब्जी बेचना। तो यह क्या हो जाएगा? वर्ब वाला उद्देश्य। अब इसे ट्रांसलेट करेंगे तो क्या होगा? Mohan is going to Garhwa to sell vegetables. तो इस तरह से हम वर्ब वाला उद्देश्य को ट्रांसलेट करते हैं। डियर गाइज, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.